अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। आज मैंने सोचा मैं चिकन का सालन बनाती हूँ और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें ऐड किया घी, उसके बाद मैंने मीडियम साइज़ के दो इसमें ऐड कर दिए प्याज। एक दफ़ा मैंने इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया, आप देख सकते हैं। इसके बाद मैंने प्याज का कलर चेंज होने तक वेट किया। हमने प्याज का कलर ज़्यादा चेंज नहीं करना। इसके बाद मैंने इसमें ऐड किया अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने फिर इसको एक दफ़ा अच्छे से मिक्स कर लिया। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो मीडियम साइज़ के टमाटर और थोड़ा सा पानी। एक दफ़ा इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने इसको लगा दिया वेट, ताकि हमारा मिक्सचर बहुत अच्छे से बन जाए। मैंने इसको ज़्यादा टाइम के लिए नहीं लगाया था, सिर्फ पाँच मिनट के लिए लगाया था, ताकि हमारा प्याज और टमाटर जो है वो बहुत अच्छी तरह से पक जाए। फिर इसके बाद मैंने इसमें ऐड करना था एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च और आधा चम्मच हल्दी। आप अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग भी स्पाइसेस इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे टमाटर और प्याज बहुत अच्छे से बन चुके थे। मैं इसको बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी चिकन। आपने एक बात का ख़ास ख्याल रखना है, जब आपने चिकन ऐड करना है तो बार बार इसको चम्मच के साथ हिलाना नहीं है, चिकन टूट भी सकता है। इसको एक से दो मरतबा आप बस हिला सकते हैं, ज़्यादा जितना ज़्यादा हिलाएंगे आपका चिकन उतना ही ख़राब हो जाएगा, यानी कि उसकी थोड़ा सा टूट जाएगा। बहुत आराम से इसको हिलाना है। ये देखें, अब हम यहाँ पे चिकन को बहुत अच्छी तरह से बनाएंगे ताकि इसके अंदर से जो इसकी स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे लौंग। मुझे लौंग ज़्यादा पसंद नहीं है, इसलिए मैंने एक से दो इसमें ऐड किए थे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चार चम्मच दही, आप देख सकते हैं।
दोबारा से कह रही हूँ, आपने चिकन को बहुत अच्छे से पकाना है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे स्पाइसेस जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में दिखाया दिखाया था और बताया भी था। ये देखें, स्पाइसेस ऐड करने के बाद हमारे चिकन की लुक कितनी अच्छी लग रही है। ये देखें कितना अच्छा लग रहा है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो ग्लास पानी। जब मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया, फिर उसके बाद मैंने इसको एक दफ़ा चम्मच से ही ला लिया। यहाँ पे हमारा खाना बिल्कुल बन चुका था। फिर इसके बाद मैंने इसमें ऐड किया धनिया। और ये देखें, इसके बगैर तो खाने में रौनक ही नहीं होती। और ये है जी हमारी फाइनल लुक। अब मैं आपको एक बाउल में डाल के दिखाऊंगी। ये देखें, वाह कितना अच्छा लग रहा है।